जन्पत संभल की चंदवसी में सर्व समाज जागरुक्ता अभियान के राष्ट्रिय संयोजक कवी माधव मिश्रा ने अपने मानव सेवा सबसे बड़ी सेवा के तहे धन अभाव में इलाज के लिए दरदर भटक रहे कैंसर पेडिक को दिल्ली के जीपी पंक मेडिकल में भर समाज से वी कवी माधव मिश्रा को पंजाबी समाज के अशोप अरोड़ा ने कैंसर पेडिक के इलाज एवं एडमिट कराने के लिए बताया जिससे वह बुद्वार को बड़ा बाजार में मरीज वृद्ध गनेशी लाल पुत्र तारत चंदर निवासी वेश्नो बिहार के बेटे हरीश कुमार से मिले हरीश कुमार ठेले पर ताला चावी बेचने का काम करता है हरीश ने उन्हें बताया कि उसके पिता गनेशी लाल कैंसर से पीडित हैं दो वर्षों से वह राजनेताओं के पास इलाज के लिए चक्कर काट रहा है सांसद और मंत्रियों से भी मिल लेकिन इलाज के लिए कोई मदद नहीं मिल सकी। कवी माधव मिश्रा ने तत्काल एंबूलेंस बुला कर कैंसर के मरीज को साईयों चिकित साले में भरती कराया जहां चिकित साधीक शक डॉक्टर संतोष कुमार ने मुरादाबाद साईयों के साईयों के साले में एमर्जनसी में भरती करा दिया जहां उनकी जांचे होने के बाद दिल्ली के जीवी पंध मेडिकल कॉलिज में इलाज के लिए भेज दिया उन्होंने बताया कि गनेशिलाल का इलाज दिल्ली में उनके मार्धिम से ही कराया जाएगा हरी इंकाय कात्ति करिदै इंका कैन्स का इसले मामला में मामला जीए है इंके-वेक जो नहीं करें हमकки हम लिए के तो बॉले वाप बागते रहे बागते रहे फिर परतानों के बापी आगे हम घर पे हमने चोटे मोट को दिखाया पर कोई फाता हुआ नहीं अब कहां लेकर आप अब देख मुरावाद रहे हैं मेरा नाम कभी मादमिस्रा अभी एक पैसेंट को रहे हैं ऐसा है कि जो है रात त्री मुझे नौ बजे के लगभग जो है अशुक कुमार जी हैं पंजाबी समात से हैं उन्होंने रात में रोक करके बताया था कि यह कैंसर पीडित है और यह ताले की यहां पर ठेला सा लगाती हैं बड़े बजार में तो मैंने का अच्छा मैं सुबही इनके घर पहुंच गया तो गनेचिलाद जी के देखा तो थर्ड स्टेज है इनके लिए और इन्हें सभी जगह यह गोमने के बाद जब निराश हो गए तो फिर मैं लेकर के मैंने लखनव बात की और इन्हें के रूपेसे के आपने रूपए बापिस ले जाएं मेरी समझ मेें समस एंपरे परदान मंतरी की चैंसर फीडितों के लिए योजनाएं चल लही Leistता की उसकारstory की मुझे कली पता चलिए बना मैं तो यह समझता था यह पहले से मेरी पास भेज़ देते तो मैं इन्हें बचाने का भर्सक प्रियास करता और आज भी भर्सक प्रियास कर रहा हूं दन्य बाद जैसे कि पीडित के रिश्टान ने बताया कि यह इन लोगों ने काफी मंत्रियों क मैं इतना कहना चाहता हूं कि नेतां को जागरुक होना चाहिए और मैंने तो प्रंड कर रखा है कि मेंजै केबल 40 वर्स्षों से मैं सामाज एक जीवन जी रहा हूं